बंगाल में घट गई चावल की पैदावार, भाव पहुँचा चार साल के निचले स्तर पर। दरअसल पश्चिम बंगाल में चावल उत्पादन में आई गिरावट से देश का उत्पादन आंकड़ा नीचे खिसक गया है। पश्चिम बंगाल बीते कई सालों से उत्पादन में शीर्ष स्तर पर रहता था, लेकिन इस बार 2023-24 सीजन में उत्पादन घटने से चौथे स्थान पर खिसक कर आ गया है। हालाँकि ग्रीष्मकालीन फसल के उत्पादन को शामिल करने से स्थिति में सुधार की संभावना बताई जा रही है। वहीं कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के ताजा फसल अनुमानों के अनुसार चावल उत्पादन में टॉप पर रहने वाला पश्चिमी बंगाल 2023-24 फसल वर्ष जुलाई जून में चौथे स्थान पर लुढ़क गया है। आंकड़े बताते हैं कि तेलंगाना हर साल अपने चावल उत्पादन के आंकड़ों में सुधार करते हुए दूसरे नंबर पर पहुँच गया है। सबसे बड़ा चावल उत्पादन के साथ उत्तर प्रदेश पहले स्थान पर है। वहीं पश्चिमी बंगाल में उत्पादन को लेकर बाजार जानकारों का कहना है कि ग्रीष्मकालीन फसल के उत्पादन को शामिल करने से भी पश्चिमी बंगाल शीर्ष स्तर पर नहीं पहुँच पाएगा। उपज के आंकड़े बताते हैं कि पश्चिम बंगाल में चावल की उत्पादकता लगातार घट रही है। 2019-20 में राष्ट्रीय उत्पादन में तेरह दशमलव तीन छह फीसद की हिस्सेदारी के साथ पश्चिमी बंगाल पंद्रह दशमलव आठ आठ मिलियन टन के साथ शीर्ष चावल उत्पादक था। यह 2023-24 में 9 फीसद के आसपास की हिस्सेदारी के साथ 11.52 मिलियन टन तक फिसल गया, जबकि 2023-24 में धान बुआई का रकबा 4 मिलियन हेक्टेयर था, जिसमें धान बुआई अगर जोड़ दे तो कुल रकबा 5.49 मिलियन हेक्टेयर का बनता है। वहीं अन्य राज्यों की तुलना में पश्चिमी बंगाल में जलवायु केंद्रित किस्मों को अपनाना धीमा कर दिया गया है और केंद्रीय पुल के लिए चावल की खरीद भी कम है। इसके अलावा पश्चिमी बंगाल अन्य राज्यों की तुलना में सिंचाई कवरेज के मामले में भी आगे नहीं बढ़ पाया है। लगातार मौसम में बदलाव भी पश्चिम बंगाल में चावल उत्पादन घटा घटने का एक कारण है। आपको बता दें कि सरकारी अनुमानों के अनुसार जून तक चावल का उत्पादन गिरकर 123.8 मिलियन टन होगा। वहीं रबी सीजन में देश का धान बुआई रकबा 2022-23 के उनतीस लाख तैंतीस हजार हेक्टेयर की तुलना में घटकर 2023-24 में अट्ठाईस लाख पच्चीस हजार हेक्टेयर क्षेत्रफल में हो सकता है। Bureau report, market times TV.